Hello lovely friends, welcome and welcome back to my channel Sia's world. So friends, मैंने रिसेंटली ही एक न्यू हेना ट्राई की है जो कि मैं काफ़ी टाइम से ट्राई करना चाह रही थी और मेरे जो बाल थे ना वो काफ़ी ज़्यादा ग्रे हो चुके थे। सो मैं उन ग्रे बालों की कवरेज के लिए एक हिना ढूंढ रही थी, एक न्यू टाइप की हिना ढूंढ रही थी। सो मुझे ये ब्रांड दिखा जो कि मैंने मंगवाया और ये है पतंजलि की हिना। फ्रेंड्स, पतंजलि की जो हिना है मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई की है और इस हिना का जो result है वो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगी। इसे मैंने कैसे बनाया, कैसे मैंने अप्लाई किया, वो सारा मैं आपको बताऊंगी। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि मेरे चैनल पर जल्दी ही गिव अवे आने वाला है। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए ताकि आप भी इस गिव अवे में पार्टिसिपेट कर सके। आपको तो पता ही है, जो मेरे चैनल पर पहले पार्टिसिपेट कर चुके हैं उनको पता है कि गिव अवे के जो प्राइजेस है वो किस तरह के होते हैं। और इस बार का जो गिव अवे है वो फ्री गिव अवे रहने वाला है। मीन्स कि इस बार मैं कोई भी शिपिंग चार्जेस नहीं लूँगी। जो गिव अवे के प्राइजेस होंगे वो आपको बिना किसी शिपिंग चार्जेस के ही डिलीवर होंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। ये जो हिना है इसकी मुझे कुछ बातें अच्छी लगी, कुछ बातें नहीं अच्छी लगी, तो वो जो भी बातें हैं मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए देरी ना करते हुए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो।
सो ये है पतंजलि केशकांति हर्बल मेहंदी। इसकी क्वांटिटी आपको 100 ग्राम मिल जाती है एंड इसकी MRP है ओनली 40 रुपीज़। जी हाँ फ्रेंड्स, सिर्फ 40 रुपये में ये आपको मिल जाती है। और इसके अंदर जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं यहाँ पे मेंशन है। इसमें हिना, आंवला, मेथी, शिकाकाई, नीम, भृंगराज, कत्था, चाय पत्ती, कलौंजी, नील पत्ता, ये सब दिया गया है। और इसकी क्वांटिटी भी यहाँ पे मेंशन है। इस पे मेंशन है कि आपको इसे किस तरह से यूज़ करना है और आप इसकी क्वांटिटी यहाँ पे देख सकते हैं। मैंने यहाँ पे चाय पत्ती का पानी ले लिया है और एक लोहे का बर्तन ले लिया है। आपके पास कढ़ाई नहीं है तो आप छोटा भी लोहे का बर्तन ले सकते हैं, मार्केट से आपको मिल जाएगा। उसमें आपको इसकी हिना को जो भिगो कर रखना है, अपने बालों के अकॉर्डिंग लेना है। मैंने यहाँ पे 5 to 6 table spoon लिया है और यहाँ पे इसकी मेहंदी का जो क्वांटिटी है ना वो आपको 2 बार में यूज़ करनी होगी। तो यहाँ पे मैं चाय पत्ती का पानी जो है वो थोड़ा सा ठंडा करके फिर इसे मिक्स कर लूँगी। आप देख सकते हैं मैंने इसमें कुछ और मिक्स नहीं किया, मैंने सिर्फ चाय पत्ती का पानी ही डालना है और इसे मैंने ढक के रख देना है। मैं रात के टाइम पे इसे भिगो के रख रही हूँ because ये जो हिना होती है ना, यहाँ पे मेंशन है कि आपको इसे रात भर भिगो के रखना है या फिर कम से कम 4 घंटे के लिए। तो फ्रेंड्स, मैंने एक चीज़ नोटिस की कि मैं जब इसे भिगो के रख के गई तो 1 घंटे के बाद जब मैंने इसे आकर देखा तो इसका जो कलर था ना काफ़ी अच्छा ब्लैक हो चुका था। और ये रात की ही शूटिंग है, आप देख सकते हैं यहाँ पे रात के टाइम पे ही मैंने 1 घंटे के बाद इस हिना को देखा और इसका कलर काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हो चुका था ऑलरेडी। लेकिन फिर भी मैंने इसे रात भर भिगो के रखा और रात के बाद भिगोने के बाद भी इसका जो कलर है ना काफ़ी अच्छा ब्लैक हो गया। सो सुबह हो चुकी है एंड यहाँ पे मैं आपको इसका कलर दिखाना चाहूँगी। आप देख सकते हैं मेहंदी का रंग बिल्कुल ही ब्लैक हो चुका है, ऐसे लग रहा है जैसे कि कलर हो। सो फ्रेंड्स, ये जो हिना का कलर आया है ना काफ़ी अच्छा है। लोहे के पैन में ही आपको इसका कलर मिलेगा।
और चलिए अब इसे अप्लाई कर लेते हैं, देखते हैं कि बालों में इसका क्या result आता है। मैंने अपने बालों को अच्छे से कॉम्ब कर लिया है। एक फ्रेंड्स मैं बात आपको और कहना चाहूँगी, हेना अप्लाई करने से पहले बालों में तेल नहीं लगाना चाहिए। अगर आपके बालों में तेल लगा होगा ना तो आपकी हेना जो है वो कलर नहीं लेके आएगी। और यहाँ पर मैं आपको अपने ग्रे हेयर्स दिखा रही हूँ। ग्रे हेयर्स काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो रहे हैं, आप देख सकते हैं, काफ़ी ईजिली आप देख पा रहे होंगे। तो चलिए अब बालों में कॉम्ब करके बालों को सुलझा के मैं सेक्शन वाइज यहाँ पे हिना अप्लाई करूँगी। और यहाँ पे मैं आपको हिना भी दिखा देती हूँ। इसकी कंसिस्टेंसी आपको इसी तरह से बनानी है, ज़्यादा थिक बनाएंगे तो अच्छे से अप्लाई नहीं होगी। ग्लव्स डाल लीजिएगा और कोई पुराना जैसा कपड़ा पहन लीजिएगा जिससे कि हिना का जो कलर है आपके कपड़ों पे ना आए। और इस तरह से सेक्शन लेके आप बालों में इसे अप्लाई कर लीजिए। इसे अप्लाई करने के बाद ना बालों में शावर कैप लगा लीजिए ताकि हिना सूखे ना। सूखने के बाद हिना जो होती है ना वो आपके बालों में चिपक जाती है और उसके बाद आपके बाल झड़ने शुरू हो जाते हैं। सो ये प्रिकॉशन आपको लेना है। आप देख सकते हैं मैंने सारे बालों में से अप्लाई कर लिया है, काफ़ी अच्छे से अप्लाई हो चुकी है, बिल्कुल भी हिना आज नहीं बची। और मैंने शावर कैप अप्लाई कर ली है। इसे मैं 1 से 2 घंटे के लिए रखूँगी। वैसे तो मुझे रखे हुए 3 घंटे हो चुके थे, आपको सिर्फ 2 घंटे के लिए मैक्सिमम इसे रखना है, उसके बाद वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स 2 घंटे के लिए मैक्सिमम मैं आपको बता रही हूँ, 1 घंटे के लिए रखेंगे तो कलर नहीं आएगा। सो आपको मैक्सिमम इसे 2 घंटे के लिए रखना है। तो चलिए हेड वॉश कर लेते हैं।
तो हेड वॉश के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे मैं आपको अपने बाल दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं जो कि ग्रे हेयर्स थे उसकी कवरेज हो चुकी है। यहाँ पे साइड पे मैंने आपको ग्रे हेयर्स दिखाए थे और यहाँ पे अब आपको विजिबल नहीं हो रहे होंगे।
सो फ्रेंड्स आपने देखा कि मैंने इसे किस तरह से बनाया इस हिना को। वैसे तो इसके ऊपर मेंशन था कि इसे आपने सिर्फ 4 घंटे के लिए भिगो कर रखना है, लेकिन मैंने इसे ओवरनाइट भिगो कर रखा और मैंने कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं डाला। मैंने जस्ट इसमें पानी डाला जो कि चाय पत्ती वाला था, बस मैंने वही डाला और कुछ भी नहीं डाला। और मेहंदी का जो रंग था ना, हेना का जो रंग था, इतना ज़्यादा काला हो चुका था कि मुझे ऐसे लग रहा था जैसे कि मैं कोई कलर अप्लाई कर रही हूँ। और ये जो हिना मैंने जब बालों में अप्लाई की तो मुझे इसकी अच्छी बात ये लगी कि इसने मेरे बालों को ड्राई नहीं किया। आप जब कोई और हेना अप्लाई करते हैं ना तो वो आपके बालों में चिपक जाती है। अगर आप शावर कैप भी डालते हैं तो उसके बाद भी आपको उसे छुड़ाने में काफ़ी टाइम लगता है पानी के साथ। लेकिन इस हिना को जब मैंने पानी के साथ छुड़ाया तो काफ़ी ईजिली ये रिमूव हो गई, मुझे ज़रा भी मेहनत नहीं करनी पड़ी। पानी में बाल डालते ही ये फटाफट से निकलने लग गई और निकल भी रही थी तो बिल्कुल ब्लैक कलर की थी। और इसका जो कलर था ना वो मुझे कहीं पे भी नहीं चढ़ा, because कई बार क्या होता है ना, हेना अप्लाई करते करते कलर कभी यहाँ लग गया, कभी यहाँ लग गया, कभी यहाँ लग गया। तो मुझे ये कलर बिल्कुल भी नहीं चढ़ा। लेकिन बालों में, ग्रे बालों में इसने क्या कवरेज दी वो भी मैं आपको बताती हूँ। एक मुझे ये बात अच्छी लगी कि इसने कलर नहीं ज़्यादा मेरी स्किन पे दिया और काफ़ी ईजिली ये छूट गई। साथ ही फ्रेंड्स ये जो हेना है ना आपके बालों को बिल्कुल भी ड्राई नहीं करेगी, बालों को सॉफ्ट रखेगी। इसके रिमूव करने के बाद ना आपको शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है, आपको जस्ट बालों को नॉर्मल पानी से रिंस करना है। उसके बाद कोई कंडीशनर भी अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, because अगर आप कंडीशनर अप्लाई कर देंगे ना तो उसके बाद आप बालों में ऑयल लगाएंगे तो उसका result नहीं आएगा। सो फ्रेंड्स मैंने क्या किया कि जब मैंने बालों को रिंस कर लिया तो रिंस करने के बाद जब मेरे बाल बिल्कुल सूख गए तो मैंने
अपना हेयर ऑयल अपने बालों में अप्लाई कर लिया। हेयर ऑयल अप्लाई करने के बाद फ्रेंड्स मैंने नेक्स्ट डे फिर से शैम्पू वॉश किया। और जब हम हेना अप्लाई करके शैम्पू वॉश करते हैं ना तो बालों में से कलर 10-15 दिन जितनी बार आप शैम्पू वॉश करते हैं उतनी बार निकलता है। कभी आपके टॉवल पे आता है, कभी आपके बालों पे पीछे आ जाता है, अगर गीले बाल हो तो कपड़ों के ऊपर चढ़ जाता है। इस हिना से ऐसे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, कोई भी कलर जो था एक्स्ट्रा कलर वो कहते हैं ना बालों में रह जाता है, वो नहीं निकला। जो भी कलर था एक ही बार में निकल गया। बार बार अगर मैं बालों को वॉश भी करती हूँ ना तो मुझे ये टेंशन नहीं रहेगी कि जो बालों का कलर है, हेना का कलर आ रहा है, वो मेरे टॉवल में आ जाएगा या फिर मेरे कपड़ों के ऊपर लग जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सो मुझे ये बात भी इस हेना की अच्छी लगी कि ये आपके बालों में एक ही बार में कलर दे देती है। बार बार जो हेड वॉश करते हैं उसके बाद आपका जो कलर है वो बार बार नहीं निकलता। साथ ही फ्रेंड्स ये जो हिना है ये काफ़ी लाइट है, ये आपके बालों के ऊपर बिल्कुल भी हैवी फील नहीं करती। जैसे कि आप अदर हिना अप्लाई करते हैं ना तो बाल थोड़े से हैवी लगने लग जाते हैं, सिर हैवी लगने लग जाता है, लेकिन इसे अप्लाई करने के बाद मुझे बिल्कुल भी हैवीनेस फील नहीं हुई। और मैं काफ़ी टाइम तक, जैसे कि इसमें था 1-2 घंटे के लिए, लेकिन मुझे काम करते करते ना घर का 3 घंटे हो चुके थे। सो मैंने 3 घंटे के बाद ही इसे वॉश किया। सो मुझे कोई भी हेड प्रॉब्लम नहीं हुई, मुझे कोई भी हैवीपन फील नहीं हुआ। सो हिना की ये जो बातें थी ना patanjali की, मुझे काफ़ी अच्छी लगी। अच्छा फ्रेंड्स, अगर जो बात मुझे नहीं अच्छी लगी वो भी मैं बता देती हूँ। एक्चुअली इसका जो कलर है ना वो आपको बिल्कुल ऑरेंज रेड जैसे अदर हिना देती है वैसा नहीं मिलेगा। आपके ग्रे हेयर पे जो कवरेज आएगी वो थोड़ी सी कम आएगी। मैंने देखा कि मेरे बालों में कवरेज तो आई है लेकिन इसका जो कलर है वो ज़्यादा नहीं लगा, लेकिन इसने अपने के ग्रे बालों को कवर तो कर दिया है। ऐसा नहीं कहूँगी कि कवर नहीं किया, कवर किया है, लेकिन बाकी अदर हिना जो होती है ना वो काफ़ी ज़्यादा रेड ऑरेंज कर देती है, लेकिन इस हिना ने बालों को बिल्कुल रेड ऑरेंज नहीं किया, थोड़ा सा इसने नेचुरल रखा है। ये बात मुझे थोड़ी सी अच्छी भी कह लीजिए लगी और थोड़ा सा मुझे लगा भी कि कलर थोड़ा सा और होना चाहिए था। साथ ही फ्रेंड्स ये जो हेना है ना ये आपकी काफ़ी थोड़ी क्वांटिटी में मिलती है। मैंने देखा कि पैकेट के अंदर ना आधी तो हवा भरी हुई थी और जब मैंने उसको नीचे करके देखा तो मेरी ये जो हिना है 2 टाइम ही निकल पाएगी। तो इस हिना के अंदर आपको क्वांटिटी कम मिलती है। अगर आपके बालों की लेंथ मेरे से ज़्यादा है तो आपको पूरा पैकेट अप्लाई करना पड़ेगा, because इस बार मैंने जब 4 टेबल स्पून हिना डाली ना तो बिल्कुल हिना नहीं बची, मतलब कि कढ़ाई में, लोहे की कढ़ाई में जो हिना बच जाती है थोड़ी बहुत, वो भी नहीं बची। मैंने बिल्कुल रगड़ रगड़ के अपने बालों में लगाई। सो अगर आपके बाल जो है मेरी लेंथ से ज़्यादा है तो एक पैकेट आपके पूरे बालों में लगेगा अगर आप पूरे बालों में लगा रहे हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ ग्रे कवरेज कर रहे हैं तो उसमें आपकी 2 बार चल जाएगी। मेरे बालों की लेंथ इतनी है, आप देख सकते हैं। सो मेरे बालों में ये 2 बार लग जाएगी। और बाल ना हेड वॉश करने के बाद जैसे शैम्पू वॉश किया मैंने, फिर कंडीशनर अप्लाई किया, तो बाल देखिए काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं और आपको शाइनिंग भी नज़र आ रही होगी, बालों में काफ़ी ज़्यादा अच्छी शाइन भी है। और मैंने यहाँ पे कुछ भी और सीरम वगैरह अभी अप्लाई नहीं किया हुआ, मैंने जस्ट शैम्पू वॉश किया, कंडीशनर अप्लाई किया और बाल काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट भी है, फ्रीजी भी नहीं है, आप देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, हिना अप्लाई करके आपको एक तो जब हिना अप्लाई करते हैं ना तो कोशिश करें कि अपने कपड़े जो है ना थोड़े से पुराने वाले डालें, ताकि जब भी हिना अप्लाई करें, चाहे ये वाली हिना करें चाहे कोई भी करे, तो आपके कपड़े जो है वो ज़्यादा गंदे ना हो, ठीक है। और एक बात और फ्रेंड्स कि आप जब भी अपने बालों में हिना अप्लाई करने के बाद उसे वॉश कर लेते हैं तो अपने बालों को अच्छे से टॉवल ड्राई ज़रूर कर ले, because कई बार होता है पानी उसमें से रिश्ता रहता है जिसकी वजह से आपके कपड़े भी पीछे से ख़राब हो जाते हैं। मेरे पास साथ ऐसा कभी कई बार हो चुका है। सो मैं कोशिश करती हूँ कि बालों को अच्छे से टॉवल ड्राई करके फिर मैं बालों को खोलूँ। सो ये कुछ टिप्स थे जो मैंने आपको दिए हैं। बाकी मैं कहूँगी patanjali की जो हिना है मुझे काफ़ी पसंद आई है। कलर को छोड़ के बाकी इसके जो प्लस पॉइंट है मुझे काफ़ी पसंद आए हैं। बालों को इसने ड्राई नहीं किया, सॉफ्ट शाइनी बनाया है, साथ ही फ्रेंड्स कवरेज की है। बाकी के मेरे बालों की कलरिंग जो है काफ़ी अच्छी हुई है, काफ़ी अच्छा कलर दिया इसने, ब्लैक कलर दिया है। और आपके जो ग्रे हेयर होंगे ना उसको ये थोड़ा सा हल्का सा लाइट रेड ऑरेंज कलर देगी, बहुत ज़्यादा नहीं देगी। सो अगर आप इस patanjali की हिना को ट्राई करना चाहते हैं तो ज़रूर कीजिएगा। मैंने तो इसे जियो से मंगवाया था, आपको ये मार्केट से भी मिल जाएगी, अदर वेबसाइट से भी मिल जाएगी, किसी भी ऑनलाइन साइट पे आप इसे चेक कर सकते हैं, ये आपको कुछ ऑफ पे मिल जाएगी। मुझे तो बिल्कुल ऑफ पे नहीं मिली थी, सो मैंने इसे छोटे पैकेट में ही मंगवाया था, मुझे पता नहीं बड़ा पैकेट आता है कि नहीं आता। सो मैं patanjali की हिना इस बार ट्राई करना चाहती थी, मैंने कर ली है, उसका result मैंने आपके साथ शेयर कर दिया है। फ्रेंड्स मुझे हिना एक्चुअल में काफ़ी पसंद आई है, मैं कहूँगी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बालों में एक शाइन आ जाती है, बाल काफ़ी सॉफ्ट भी हो जाते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। सो ये थी फ्रेंड्स मेरी आज की वीडियो आपके लिए। I hope मेरी वीडियोस आपके लिए यूजफुल हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आप मुझे Instagram पेज पे प्लीज फॉलो कर लीजिएगा जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मिलते हैं हम हमारे नए प्रोडक्ट के नए रिव्यू के साथ। Thank you friends, bye bye.